दोस्तों नमस्कार, मैं हूं शिवांग Bhardwaj और एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों आज के एक नए वीडियो में। दोस्तों आज जो वीडियो मैं दिखा रहा हूं वो यूपी UPSSSC 2018 का जो पेपर हुआ है, फर्स्ट पेपर हुआ है, उसकी वीडियो है ये। उसमें मैं आप ये देखिए बुकलेट संख्या जी मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये जी जो बुकलेट संख्या है उसका सोल्यूशन मैं बताऊँगा और इसमें आज मैं हिंदी का पोर्शन जो इसका था वो मैं आपको पूरा सॉल्व कराऊँगा। पूरे हिंदी के 25 के 25 क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा, जो कि आप अपने क्वेश्चन पेपर से मिला के देख सकते हैं कि आपने कितना सही किया है और कितना गलत किया है। ठीक है, और जो हिंदी का पोर्शन था वो दो दो अंकों के पेपर था, दो दो अंकों का क्वेश्चन था। सारे क्वेश्चन आप मिला लीजिएगा, सारे देख लीजिएगा कि क्या कैसे हैं। जो भी पहली बार चैनल को देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि आगे और भी बहुत सारी वीडियोज अभी आना बाकी है। दोस्तों एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि जो भी इस Answer sheet को मिला रहे हैं, अभी officially answer sheet नहीं आई है, ये मैंने बनाई है जो सर्च करके, वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये 95% एक्यूरेट है। इन केस 5% कोई या कोई ना कोई एक आध क्वेश्चन ऐसा हो सकता है जो आयोग की Answer sheet अलग हो और जो मैं बता रहा हूँ वो अलग हो, तो ऐसा हो सकता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि 100% सही है, लेकिन 95 से 97% ये सही है। चलिए बताता हूँ। एक नंबर क्वेश्चन जो आपका था, कौन से विकल्प का विलोम जोड़ा सुमेलित नहीं है। देखिए कौन से विकल्प का विलोम जोड़ा सुमेलित नहीं है, वो साक्षर का अक्षर जो डी है आपका वो सही है इसमें ऑप्शन। चलिए दो नंबर आपका आगे है, जनता में सरकार के सरकार का पतन नेताओं के अलग-अलग मतों अलग-अलग मत होने से हुआ है। इसमें जो रेखांकित शब्द है उसका हमें मुहावरा बताना है। तो जो इसका मुहावरा है वो डेढ़ चावल की खिचड़ी पकड़ा है, क्योंकि जैसे नेता अलग-अलग रहते हैं, अलग-अलग मत रहता है, किसी एक चीज़ पर फोकस नहीं कर पाते हैं, उसी तरह डेढ़ चावल की खिचड़ी भी कभी नहीं पक पाती है। तीसरा है अथ का विलोम शब्द क्या होगा। तो अथ का जो विलोम शब्द होता है वो इति होता है। बी नंबर इसका आपका करेक्ट है, जो बी नंबर है तीसरे का करेक्ट आपका है। मिलाते चलिएगा, बहुत ही आपको फ़ायदा मिलेगा इनसे, अपना आप एक बार चेक कर पाएंगे पेपर। अब आगे देखिए ये अनुच्छेद दिया गया है, पूरा अनुच्छेद है कि इससे रिलेटेड आपके चार क्वेश्चन आगे पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं, उन पांच के आंसर आपको देने हैं। अनुच्छेद आप अपने पेपर में पढ़ ही चुके होंगे, ये वनों की सामान्य दुर्घटना वाला है। चार नंबर क्वेश्चन है इसका जो हमारे जी सेट का, उसमें मैं आपको बता रहा हूँ इसका आंसर क्या है। देखिए क्वेश्चन क्या है, आसमानी बिजली की वजह से जंगल में लगने वाली आग लंबे समय नहीं जलती है। क्यों नहीं जलती है? तो जो इसका ऑप्शन सही है वो है सी, क्योंकि ये आग वर्षा से तुरंत बुझ जा, बुझ जाती है। आसमानी बिजली तभी गिरती है जब वर्षा हो रही होती है और उससे लगी आग तुरंत बुझ जाती है।
आगे पाँच नंबर है, निम्नलिखित में कौन वनों के संरक्षण की बड़ी समस्या है? तो देखिए ये तो सारे वनों में होते ही हैं, संरक्षित वनों में अपने आप ही होता है, सॉरी ऊपर वाले दोनों। सूखा तो एक अलग चीज़ है, सूखा से कोई इतना वो नहीं है, जहाँ वन है वहाँ सूखा की कोई समस्या नहीं है, लेकिन इस पैराग्राफ के अनुसार जो है आपका दावानल सही आंसर है। पाँच नंबर आपका, पाँच का डी नंबर आपका सही आंसर है। आगे छः नंबर क्वेश्चन है आपका, निम्न में कौन सा एक उपाय दावानल को रोकने के लिए महत्वपूर्ण है? तो आपने पैराग्राफ पढ़ा है पूरा, उसमें लिख के अनुसार वन के समीप ज्वलनशील पदार्थों का अनावश्यक ढेर ना बनने देना, क्योंकि अनावश्यक ढेर नहीं बनेगा तो जो बिजली के द्वारा, आकाशीय बिजली के द्वारा आग लगेगी वो फैलेगी नहीं। आगे सात नंबर है, भारत में कौन सा क्षेत्र वनाग्नि या दावानल के लिए सबसे अधिक प्रवीण है? तो देखिए जो सबसे अधिक प्रवीण है इसके लिए वो आपका पश्चिमी घाट है। आप पैराग्राफ में पढ़ेंगे तो लिखा हुआ है पैराग्राफ में, पश्चिमी हिमालय के वनों में पूर्वी हिमालय के वनों की तुलना में बार-बार आग लगने की संभावना बनी रहती है। देखिए मैं आपको दिखा दूं, ये देखिए, ये पश्चिमी हिमालय के वनों में पूर्वी हिमालयों के वनों की तुलना में बार-बार आग लगने की संभावना बनी रहती है। चलिए आगे आपका जो आठवां नंबर है वो मैं आपको बताता हूँ। आठवां नंबर है, किस प्रकार के वन दावानल की चपेट में आते हैं? तो इसका है ऐसे वन जो उच्च वर्षा घनत्व वाले क्षेत्रों में आते हैं दावानल की चपेट में अधिक आते हैं। आगे नौ नंबर आपका है, नौ नंबर पे है एक लीटर दूध दो, इस वाक्य में प्रयुक्त विशेषण भेद है। देखिए इसमें परिमाणवाचक है क्योंकि एक लीटर एक परिमाण है ना, अगर यहाँ पे एक दर्जन होता या कुछ इस तरह से होता तो वो आपका संख्यावाचक में आ सकता था, लेकिन यहाँ पर एक लीटर है जो कि परिमाण एक होता है, तो ये परिमाणवाचक आपका है। चलिए आगे दस नंबर मैं आपको बताता हूँ। दस नंबर है क्वेश्चन, निम्नलिखित किस वाक्य, वाक्य की क्रिया अकर्मक है? तो पक्षी उड़ रहे हैं, इस वाक्य की क्रिया जो है वो अकर्मक क्रिया है।
ग्यारह नंबर है क्वेश्चन देखिए, आयु में छोटा होने पर भी वह सबके कान कतरता है, वाक्य में रेखांकित मुहावरे का सही अर्थ होगा। तो इसका सही अर्थ होगा बहुत चतुर चतुर होना, जो इसका सही आंसर बी आपका है। बारह नंबर है, पिनाकी और चंद्रमौली निम्नलिखित में से किस शब्द के पर्यायवाची हैं? तो ये महादेव के पर्यायवाची हैं। आगे तेरह नंबर है, निम्न में संयुक्त शब्द के विलोम शब्द की पहचान। तो संयुक्त का विलोम वियुक्त होगा, ए नंबर आपका बिल्कुल सही है। चौदह नंबर है, उर्मी और बीची निम्नलिखित में से किस शब्द के पर्यायवाची हैं? तो ये लहर के पर्यायवाची हैं। आगे पंद्रह नंबर है, मैं संध्या के समय नित्य खेलने जाता हूँ, उस वाक्य में कौन सा भाग गलत है? देखिए इसमें के समय, क्योंकि संध्या खुद ही एक समय होता है, उसके साथ समय लगाना जरूरी नहीं होता है, तो इसलिए के समय इस भाग में गलत है। चौदह सॉरी सोलह नंबर है आपका, पांडवों को तेरह वर्ष तक वन में रहना पड़ा, वाक्य में रेखांकित शब्द का पर्यायवाची। देखिए वन का पर्यायवाची होता है जंगल, पांडवों को तेरह वर्ष तक जंगल में रहना पड़ा। आगे सत्रह नंबर है, निम्नलिखित मुहावरों में उनके सही अर्थ बताइए। देखिए ये मुहावरे दिए हुए हैं, इनका सही अर्थ में क्रम आपका क्या होगा? गीदड़ भभकी का होगा आपका व्यर्थ की हाँकना, घड़ों पानी पड़ना का होगा आपका लज्जित होना, गुस्सा पीना होगा आपका क्रोध दबाना, और आवाज़ उठाना आपका होगा विरोध करना। तो इसका जो सही आंसर है वो आपका डी होगा, डी इसका राइट आंसर है, तो आप सभी लगा लीजिएगा। अठारह नंबर है, जलवृष्टि के कारण चारों ओर हरियाली छा गई, वाक्य में रेखांकित शब्द का पर्यायवाची। देखिए जलवृष्टि, जलवृष्टि क्या होती है? वर्षा होती है, वर्षा इसका पर्यायवाची बी आंसर बिल्कुल सही है आपका। उन्नीस नंबर है आपका, इनमें से कौन सा विकल्प संख्यावाचक विश्लेषण है? देखिए दो दर्जन, सीधा डरपोक नया, ये संख्यावाचक नहीं है। दो दर्जन यहाँ गिनती आ रही है दर्जनों की, तो यहाँ पर दो दर्जन संख्यावाचक विश्लेषण है। बीस नंबर है, निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य कौन सा है? तो यहाँ ये देखिए, ये ग्रंथ विद्वता से भरा है, ये इसका सही आंसर है, क्योंकि ज़्यादातर जगह पर यही दिया गया है, लेकिन कुछ जगह पर सी भी कोई कोई बताता है, एक परसेंट दो परसेंट तक लगभग करीबन चार पांच जगह देखा है तो एक जगह अशोभनीय वातावरण मिला है, जबकि अधिकतर जगह ये ग्रंथ विद्वता से भरा है, यही आपका सही मिला है। चलिए इक्कीस नंबर आप है आगे, बेकार आदमी व्यर्थ के काम करता है, अर्थ किस लोकोक्ति से संबंधित है? तो इसका जो राइट आंसर है सी है, ठाली बनिया का करे इस कोटि के दान उस कोटि में, यानी कोई काम नहीं है, व्यर्थ का ही काम कर रहे हैं, इधर का सामान उठाकर उधर से रखना। चलिए आगे बाईस नंबर है, निम्न वाक्यों में शुद्ध वाक्य कौन सा है? देखिए आकाशवाणी से समाचार प्रकाशित नहीं होते हैं, आकाशवाणी से आकाशवाणी प्रकाश आती है, ये प्रकाशित करना आपको रिटर्न में जो समाचार आते हैं वो होता है। माँ बच्चा दोनों ही गायब हो गए, तो ये आपका सही है, बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर इसका है। आगे आपका तेईस चौबीस नंबर है, सॉरी तेईस नंबर है, सोहन गांव का मकान देख रहा है, इस क्रिया में कौन सा, इस वाक्य में क्रिया शब्द कौन सा है? तो देखना या देख रहा है, ये एक इसकी क्रिया है, देखना इसकी क्रिया है। चौबीस नंबर है, उसकी ख्याति सारे देश भर में फैली हुई है, इसमें क्या है? देखिए यहाँ पर थोड़ा संशय है, या तो सारे देश होगा या भर में होगा, इनमें से कोई या तो देश भर में होगा या सारे देश में होगा, तो ये दोनों में से कोई सा एक सही हो सकता है। अभी पूरा हंड्रेड परसेंट क्लियर इसका नहीं हुआ है। पच्चीस नंबर है क्वेश्चन आपका, निम्न में नश्वर का विलोम है, तो नश्वर का जो विलोम है वो शाश्वत इसका विलोम शब्द है। ये चौबीस वाला जो है इसमें जहाँ तक ज़्यादा से ज़्यादा चांस बन रहे हैं वो इसमें भर में के बन रहे हैं, क्योंकि उसकी ख्याति सारे देश में फैली हुई है, सीधा सीधा सा होता है, भर में सारे देश भर में नहीं होता है। तो इसके जो नब्बे परसेंट चांस हैं आंसर होने के, वो सी होने के चांस हैं, बाकी सारे देश भी हो सकता है। तो ये हुए आपके पच्चीस क्वेश्चन Hindi portion के। आगे क्या बताऊंगा और भी आपके कितने क्वेश्चन सही हुए इन पच्चीस में से हमें ज़रूर बताइएगा, जिससे कि हम आगे और आप देख सकें कैसा क्या मेरिट बन रही है, कट ऑफ कितने पे जा सकती है, इसके बारे में कुछ अनुमान लगाया जा सकता है। आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बाकी आगे और भी आगे के क्वेश्चंस इसके मैं बताऊंगा आपको टाइम टू टाइम, जल्दी ही बता दूंगा, ज़्यादा समय नहीं लूँगा। उसके लिए बने रहिए चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे कि नोटिफिकेशंस आपको मिलते रह सकें। बाकी वीडियो देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद।